हेलो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। करवा चौथ का व्रत पूरा होने के बाद रात में पति पत्नी ये काम अवश्य करें। करवा चौथ का प्रभु बाद ही खूबसूरत माना गया है, इसे किस्मत वाली महिलाएं ही रखती है। शास्त्रों के अनुसार करवा चौथ का व्रत सच्चे हृदय से जो भी शादीशुदा महिला रखती है या अपने होने वाले पति के लिए रखती है तो उसे अखंड सौभाग्यवती का वरदान मिलता है। धर्म शास्त्रों के अनुसार करवा चौथ का यह त्योहार पति पत्नी के लिए बहुत जरूरी होता है और ये उन दोनों में एक दूसरे के लिए प्यार को बढ़ाता है। जो महिला करवा चौथ का व्रत रखती है तो उसे ये पता लगता है कि वे महिला अपने पति से बहुत मोहब्बत करती है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं खास करवा चौथ पर पतिव्रता महिला को ये एक चीज जरूर खा लेनी चाहिए। पूरे साल माता लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है, पति पत्नी में प्रेम संपन्न तथा पति की उम्र बढ़ती है। जो महिला ये एक चीज नहीं खाती है उसका व्रत कभी सफल नहीं होता, इसलिए खास तौर पर ये चीज पतिव्रता महिला को करवा चौथ के दिन का लेनी चाहिए। इससे उसका वैवाहिक जीवन सफल हो जाता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो स्त्री स्वयं अपने पति के हाथों से भोजन करती है तो ऐसा भोजन अमृत के समान बन जाता है और घर में खुशियां आती है, दोनों के बीच प्रेम बढ़ जाता है। ऐसे में खास तौर पर एक स्त्री को करवा चौथ के अवसर पर अपने पति के हाथों से ही भोजन ग्रहण करना चाहिए। भले ही आप उनके हाथ से भोजन थोड़ा ही खाएं लेकिन जरूर खाएं, ये बहुत शुभ माना गया है। इससे पति पत्नी के रिश्ते में दरार नहीं आती और माता गौरी का आशीर्वाद भी मिलता है। आपका पवित्र रिश्ता सात जन्मों का साथ पा लेता है और आपका पति आपके पास नहीं है, वे किसी काम से बाहर गए हुए हैं, तो ऐसे में आप करवा चौथ का ये व्रत अपने पति की फोटो देख कर कर सकते हैं और व्रत पूरा होने के बाद जब आप उनके हाथ से भोजन थोड़ा ही खाएं लेकिन जरूर खाएं, यह बहुत ही शुभ माना गया है। इससे पति पत्नी के रिश्तों में दरार नहीं आती और माता गौरी का आशीर्वाद ही मिलता है। ऐसा पवित्र रिश्ता सात जन्मों तक का साथ पा लेता है। और अगर आपका पति आपके पास नहीं है, वे किसी काम से बाहर गए हुए हैं, तो ऐसे में आप करवा चौथ का ये व्रत अपने पति की फोटो देख कर कर सकते हैं और व्रत पूरा होने के बाद जब आप भोजन ग्रहण करती हैं तब आप अपने पति का नाम लेकर भोजन ग्रहण कर सकती है। इससे वृद्धि भंग नहीं होता और पति के किसी कारणवश आपके पास न होने से व्रत और भोजन दोनों ही पूर्ण माने गए हैं। करवा चौथ का व्रत पूरा हो जाने के बाद सीताफल अवश्य खाना चाहिए क्योंकि इसमें माता पिता का आशीर्वाद मिला हुआ होता है। इससे पति पत्नी के जीवन में बुराई नहीं आती है। खास तौर पर करवा चौथ के दिन घर में पीली चीज अवश्य बनानी चाहिए क्योंकि यह बहुत ही शुभ माना।
जाता है, जैसे हलवा, कड़ी, पकौड़ा या फिर बेसन की कोई भी चीज अपने घर में अवश्य बना लेनी चाहिए और व्रत और व्रत पूरा हो जाने के बाद महिला को इसे अवश्य खानी चाहिए। दोस्तों, करवा चौथ पर पत्नी से प्यार करना क्यों है जरूरी लिए ये भी जानते हैं। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, परिवार में खुशहाल जीवन पति में पत्नी के जोड़े पर निर्भर करता है। जिस परिवार में पति व पत्नी का रिश्ता अधिक खुशियों से गुजरता है तो वही घर हमेशा तरक्की करते हैं। जिन घरों में पति पत्नी खुशहाल जीवन के साथ बिना लड़ाई के रहते हैं, उसे घर में माता लक्ष्मी अपने पांव जमा लेती है। पति में पत्नी के बीच में अगर प्रेम संबंध होंगे तो उसे घर की नकारात्मक शक्ति अपने आप खत्म हो जाती है। दूर दूर तक उसे घर के पास सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। हिंदू धर्म शास्त्रों में कहा गया है कि पत्नी एक देवी का रूप होती है। अगर उसे देवी को घर में ना सताया जाए, उसे देवी को घर में खुश रखा जाए और उसे देवी को प्यार के लम्हों के साथ हर रात खुशी के साथ बीते जाए तो घर स्वर्ग बन जाता है और ऐसे घरों में देवी लक्ष्मी अपनी कृपा सदैव बनाए रखती है। ऐसे घरों में कभी भी गरीबी नहीं आती है। उम्मीद करते हैं दोस्तों जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो आप वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार हमें जरूर दें। वीडियो के अंत में बस इतना ही कहना चाहेंगे कि आपका दिन शुभ रहे।